नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty IT index के बारे में और उसके साथ ही इस इंडेक्स के जो मेन मेन स्टॉक्स हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आपके स्क्रीन पे जो पहला चार्ट खुला हुआ है वो है Nifty IT index itself उसका, और आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो Nifty IT index है वो दो हज़ार बीस कोविड के बाद में यहाँ पे काफ़ी अच्छा रनअप दिया था और प्राइजेस जो है वो सोलह हज़ार से आगे बढ़ते हुए करीब छत्तीस हज़ार तक हो गए थे, काफ़ी मैसिव रनअप था। उसके बाद में यहाँ पे एक टॉपिंग आउट पैटर्न बना और उसके बाद में यहाँ पे डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ इसका। डाउन ट्रेंड के बाद में यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ। कंसोलिडेशन जो है वो आपका दो हज़ार बाईस जून दो हज़ार बाईस से लेके और अभी आपका जो है सितंबर दो हज़ार तेईस तक लगातार ये जो है वो कंसोलिडेशन के मोड में रहा है ये इंडेक्स। अब इसके बाद में जो है वो यहाँ से प्राइजेस आप देख पा रहे हैं कि लगातार ऊपर जाते रह रहा है। जैसे मैंने यहाँ पे एक बॉटम मार्क किया, यहाँ पे बॉटम, ठीक है, ये जो है एक ब्रेकआउट का लेवल है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे ये कंसोलिडेशन है, यहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया हुआ है। ये ब्रेकआउट देने के बाद में वापस जो है वो प्राइजेस जो है इसके ऊपर अभी सस्टेन कर रहा है और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हायर्स लगातार जो है वो बन रहे हैं, ठीक है। तो इससे ये प्रूफ हो रहा है कि जो डाउन ट्रेंड था इसका वो ख़त्म हो गया है, इसका जो कंसोलिडेशन था वो भी ख़त्म हो गया है और यहाँ पे प्राइस जो है ऊपर जाना यहाँ से स्टार्ट कर कर चुके हैं। तो इससे ये साबित होता है कि यहाँ पे जो है प्राइस जो है वो काफ़ी ऊपर जाने की संभावना है। चूँकि जो मार्केट के अभी बाकी इंडाइसेस हैं वो काफ़ी ऊपर की तरफ ट्रेड कर रहे हैं, IT index जो अभी भी नीचे है अपने लाइफ टाइम हाई से, तो यहाँ से जो है वो काफ़ी अच्छा पोटेंशियल नज़र आता है। एक बार बाकी स्टॉक्स को भी देख लेते हैं इस सेक्टर के। तो सबसे पहले जो है वो TCS, TCS में भी सेम यही कहानी है और अपने लाइफ टाइम हाई के जो लेवल्स थे पहले उसी के आसपास में यहाँ पे वो ट्रेड कर रहा है और जाहिर सी बात है कि ये यहाँ से ब्रेकआउट देके काफ़ी ऊपर जाएगा। तो दोस्तों जो जो स्टॉक्स जो है वो nifty मार्केट की इस रैली में पार्टिसिपेट अभी तक नहीं किए हैं वो स्टॉक्स जो है यहाँ से ज़्यादा ऊपर जाने की संभावना रखते हैं। एक बार यहाँ बात करेंगे Infosys के बारे में। तो Infosys के बारे में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक जस्ट इन्फॉर्मेशन नॉलेज पर्पज़ के लिए, जैसे कि यहाँ पे डबल टॉप बना था, ये डबल टॉप पैटर्न होता है, यहाँ पे डबल टॉप बना हुआ था। तो उसके बाद में ये नेकलाइन के ब्रेकआउट हुई, यहाँ पे ये जो है वो ब्रेक सॉरी यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ। ब्रेकडाउन के बाद प्राइस जो है वो काफ़ी नीचे आना यहाँ पे चालू हो गया और यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ दोस्तों। तो ये जो पैटर्न होता है वो यहाँ पे निकलने के लिए होता है। यहाँ पे इस बात की संभावना होती है कि प्राइजेज इसके नीचे जाएंगे और यहाँ से काफ़ी टाइम लगाएंगे, लेकिन अभी जो समय है वो बदल चुका है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो कंसोलिडेशन है वो लगभग पूरा हुआ नज़र हो रहा है, क्योंकि जो बाकी स्टॉक्स हैं वो काफ़ी ऊपर जाना स्टार्ट कर दिए हैं ऑलरेडी। और इस वीक में जो है वो इस चार्ट में भी करीब पाँच परसेंट की तेज़ी ऑलरेडी आ चुकी है। तो ये जो है वो प्राइजेस यहाँ से ऊपर जाते हुए दिख रहा है।
एक बार Wipro है, Wipro के बारे में देख लेते हैं। Wipro में भी देखिए यहाँ पे ये जो कंसोलिडेशन का लेवल है, यहाँ पे भी पहले यहाँ पे टॉप हुआ, टॉप के बाद यहाँ पे नीचे की तरफ गया, यहाँ पे भी ये कंसोलिडेट किया है पूरा इस रेंज के दौरान, और यहाँ से जो है वो ब्रेकआउट आ चुका है ऑलरेडी और प्राइजेस जो है वो ऊपर की तरफ मूव करना स्टार्ट कर दिए हैं। इस चार्ट में जो है वो काफ़ी अच्छा अपट्रेंड पोटेंशियल मौजूद है। यहाँ पे आप देखें कि अभी जो है वो प्राइजेस जो है वो चार सौ सत्तावन के आसपास में है, जबकि इसका जो लाइफ टाइम है वो सात सौ के आसपास में है। तो यहाँ से जो काफ़ी अच्छा मूवमेंट यहाँ से पॉसिबल है। HCL Tech जो है वो इसका अगला स्टॉक है। आप देख पा रहे हैं कि सेम ही स्टोरी इसमें भी रिपीट हुई थी। काफ़ी अच्छा जो है वो एक रनअप यहाँ पे हुआ था पहले, उसके बाद में यहाँ पे एक डबल टॉप पैटर्न बना था, उसके बाद में उसका ब्रेकडाउन हुआ, ब्रेकडाउन के बाद में यहाँ पे फिर प्राइजेस काफ़ी नीचे आए। नीचे आने पे यहाँ पे सपोर्ट पे एक डबल बॉटम पैटर्न डेवलप हुआ। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने दो मार्क करी, मार्किंग करी हुई है, तो यहाँ पे डबल बॉटम जो है वो पैटर्न डेवलप हुआ था। साथ में यहाँ पे आर एस I divergence भी देख सकते हैं। अगर आप आर एस I है यहाँ पे सिमिलर जो बॉटम्स लगे हुए हैं प्राइस के, उसी टाइम के जो बॉटम्स हैं अगर आप आर एस I के ऊपर देखेंगे तो वहाँ पे आपको एक डाइवर्जेंस दिखेगा, यानी प्राइजेस जो हैं वो लगभग सेम ही बॉटम बना रहे हैं, लेकिन जो आर एस I है वो यहाँ पे हायर बॉटम बना रहा है। ऐसे जो सिस्टम होता है इसको आर एस I divergence बोलते हैं। अगर किसी को एंट्री लेना होता तो वो इसी रेंज के आसपास में एंट्री ले चुका होता। अगर एक टेस्टिंग ट्रेड डालना होता तो ये हज़ार रुपये के आसपास में यहाँ पे एंट्री वो ले चुका होता, ठीक है। तो यहाँ से भी ऐसे जो है ना, जैसे मैं बताते जा रहा हूँ इस तरीके से जो है वो आप नोटिस करते जाओगे चीज़ों को और इस तरीके से जो है वो सीखते जा सकते हो। फाइनली जो ये स्टॉक्स है ये यहाँ पे एक ग्यारह सौ छाछठ के आसपास में ब्रेकआउट दे चुका था। यहाँ पे अब कंसोलिडेशन जो मैंने आपको दिखाया है कि Infosys और Wipro के चार्ट्स पे जो अभी इसी लेवल के आसपास में कहीं ना कहीं नीचे की तरफ यहाँ पे घूम रहे हैं, ये चार्ट जो है वो उससे पहले काफ़ी पहले जो है वो ये ब्रेकआउट दे के निकल चुका है और ये सेम जो है वो लाइफ टाइम हाई के ऊपर भी ये निकल के ट्रेड कर चुका है। तो सेम ऐसे ही जो आपको पैटर्न्स है वो Infosys में और Wipro में भी यहाँ पे दिखाई देंगे आने वाले समय में। जो नेक्स्ट स्टॉक है वो Tech Mahindra है, ये भी सेम टू सेम स्ट्रक्चर बना रहा है दोस्तों। तो इसको भी अगर हम देखिए कई बार क्या होता है कि एक इंडेक्स के जो है ना लगभग सारे के सारे जो चार्ट्स रहते हैं वो लगभग सेम तरीके से बनने चालू हो जाते हैं, तो ये बड़ा ही अच्छा रहता है हमको एनालिसिस करने के लिए। Naukri का जो है ये भी काफ़ी अच्छा चार्ट बना हुआ है। यहाँ पे गिरावट आई, गिरावट के बाद में ये काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है और कंसोलिडेट के बाद में ये लेवल पे इसने जो है फाइनली जो है ब्रेकआउट दे दिया है। अब ये जो है सबसे अच्छा समय है इसको ख़रीदने के लिए। यहाँ से अगर हम बाई करते हैं और एक छोटा सा स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस रखते हैं तो यहाँ से जो है इस प्राइस के ऊपर जाने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। तो दोस्तों चूँकि Nifty IT index के जो सारे चार्ट्स हैं उसमें हमें ऐसा नज़र आ रहा है कि जो कंसोलिडेशन है वो पूरा हो गया है और यहाँ से जो प्राइजेज है वो ऊपर जा सकते हैं, इसलिए जो है वो Nifty IT का जो इंडेक्स है उसी को अगर हम बाई करके चलते हैं तो हम ज़्यादा अच्छे तरीके से ट्रेड कर पाएंगे, ज़्यादा अच्छे तरीके से इन्वेस्ट कर पाएंगे। क्योंकि एक एक स्टॉक्स को अगर हम ख़रीदने जाएंगे तो उस तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन अगर हम एक बार में इंडेक्स को ही ख़रीद लेते हैं तो वो भी एक ज़्यादा अच्छा ऑप्शन हो जाता है। यहाँ पे जो अगला चार्ट है वो है नज़ारा का। नज़ारा का आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो आर एस आई डाइवर्जेंस यहाँ पे काफ़ी पहले बना हुआ था, जून 2022 के आसपास में एक बॉटम यहाँ पे बना था, उसके बाद में फिर एक बॉटम बना यहाँ पे 6 मार्च 2023 के आसपास में। जैसा कि मैंने रेड से यहाँ पे मार्किंग करी हुई, जो प्राइसेस जो है वो नीचे की तरफ जा रहे हैं और इसका जो आर एस आई है वो यहाँ पे ऊपर की तरफ जा रहा है। तो ये एक तरीके से डबल बॉटम पैटर्न बना। इसका ब्रेकआउट यहाँ पे आया था सात सौ चौहत्तर रुपये के आसपास में, जो कि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी रेड से मार्क किया हुआ है। और ये इसको ब्रेकआउट देके प्राइस ऊपर गया, रिटेस्ट किया, उसके बाद से फिर से यहाँ पे ब्रेकआउट आ गया। तो ये बड़े ही अच्छे लेवल्स पे है, यहाँ पे ख़रीदे तो यहाँ से जो मोमेंटम है वो काफ़ी अच्छा मोमेंटम बना हुआ है। डाउन ट्रेंड खत्म होने के बाद कंसोलिडेशन हुआ, कंसोलिडेशन के बाद में फिर से ये ब्रेकआउट हो रहे हैं और इस तरीके से जो चार्ट है वो ये कह रहा है कि मैं यहाँ से ऊपर जाने के लिए रेडी हूँ। तो इस तरीके के चार्ट्स को आपको जो है वो रीड करना होता है और यहाँ पे काम करना होता है। सिमिलरली यहाँ पे Indiamart का चार्ट है, इसमें एक ख़ास बात यह है कि यहाँ पे आप देखें कप एंड हैंडल का निर्माण हो रहा है। यहाँ पे ये बड़ा सा एक कप बना है, ठीक है, इसका हैंडल जो है वो अंडर प्रोसेस है, ये बन रहा है। ये अगर इस तरीके से ये बन गया दोस्तों, पैटर्न बनने के पहले हमें नहीं लेना है, अगर हमें पूरी तरीके से कॉन्फिडेंस नहीं है तो पैटर्न के बनने का वेट करना है, उसका ब्रेकआउट का वेट करना है। जिस तरीके से आप देखेंगे कि नज़ारा में यहाँ पे ब्रेकआउट आ चुका है, ये कंफर्मेशन आ गई है। लेकिन यही जो है वो Indiamart में क्या है कि अभी ये पैटर्न जो है वो बन रहा है, इसका जैसे ही ये हैंडल बन जाएगा और इसका ब्रेकआउट आ जाएगा, ये कंफर्मेशन आ जाएगा कि ये चार्ट भी यहाँ से ऊपर जाने के लिए रेडी है। अभी अगर किसी को ज़्यादा कॉन्फिडेंस है तो वो यहाँ पे थोड़ी क्वांटिटी लेके अपना जो है वो करके रख सकता है, वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकता है। सेम ऐसे ही इंडियन एनर्जी एक्सचेंज है, यहाँ पे आप देख पाएंगे कि यहाँ पे भी एक डाउन ट्रेंड हुआ। डाउन ट्रेंड के बाद में ये जो यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ है, काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ है और कंसोलिडेशन के बाद में यहाँ पे इसने जो है ब्रेकआउट दे दिया है। अब ये ब्रेकआउट है वो प्राइस उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है और यहाँ से इस बात की संभावना, चूँकि पूरा स्पेस जो है, पूरा इंडेक्स इस Nifty IT index जो सेक्टर है वही ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, तो इस ऐसे में इस बात की संभावना काफ़ी ज़्यादा है कि जो बाकी चार्ट्स हैं वो भी यहाँ से ऊपर जाएँ। तो ऐसे में दोस्तों जो है वो आप आप I T बीज के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसमें जो है वो आपके जो सारे Infosys, T C S, Wipro, Tech Mahindra, Infosys, ये सारे चार्ट जो है वो इसके अंदर आ जाते हैं। और अगर आप ये ख़रीदते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट उनके जो शेयर्स जिस प्राइस में nifty IT index बढ़ेगा उसी तरीके से ये भी बढ़ जा बढ़ सकता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों जो भी वीडियो में बात की जाती है स्टॉक्स के बारे में वो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है और यहाँ पे बाई और सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, वीडियो के कमेंट में बताएं कि आप और क्या चाहते हैं वीडियो से, और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें आपको जो है वो, ताकि उनकी जो है वो नॉलेज बढ़ाने में आपकी मदद कर सकें। चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको इस इस तरीके से कंटेंट देखने हैं दोस्तों। तो चैनल पे हम काफ़ी सारी नई नई चीज़ें लेके आना चाहते हैं और आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो जाहिर से आप जब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट करेंगे, इसके बारे में फीडबैक देंगे, तो उस तरीके से जो है वो काफ़ी अच्छी अच्छी यहाँ पे हम इंफॉर्मेशनल वीडियो ला सकते हैं। So thank you for watching this video.